Hi, this is Manisha Singh, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूटूब चनल पर Friends, I hope you all are doing well and good and आपकी preparation भी बहुत अच्छे से चल रही होगी तो आज लेकर आई हूँ आप सभी के लिए एक धमाकेदार government job की update जो की direct निकल के आ रहा है बिहार SAC की तरब से 10 प्लेस 2 लेवल की recruitment 2023 के लिए Friends, जैसा कि आप सभी को मैंने पहले बताया था कि वेकेंसी आएगी आपको 12,000 एप्रॉक सीट पे तो बहुत सारे candidate बोल रहे थे कि मैम आप जूट बोल रहे हो काब आएगा और मैंने ये भी बताया था कि September तक ये वेकेंसी आजाएगी तो देखिए मेरी बात आपको 100% authentic सच निकली आपकी ये वेकेंसी आ चुकी है टोटल 11,098 सीट के लिए वेकेंसी आउट हो चुकी है और जैसा मैंने बताया था वैसा ही आपको 19 सेप्टेंबर को इसका notification भी जारी कर दिया गया All India की वेकेंसी रहेगी male and female दोनों ही category के candidate अप्लाई करेंगे तो चलिए फ्रेंट्स इस वेकेंसी के regarding हम लोग complete detail पर में discuss कर लेते हैं कि इसका selection process क्या होगा category wise seat के रखा गया एक्जाम की pattern initial enhance salary सादा कुछ हम लोग discuss करने वाले हैं तो आप वीडियो को end तक जरूर देखना चलिए ज़्यादा time waste नहीं करूंगे आपका फटा फट से वीडियो को start कर लेते हैं जैसा आपको पताया था friends कि बिहार SSC inter level 10 plus 2 level की recruitment आ चुकी है टोटल पोस्ट आपका 11,098 seat रखा गया है यहाँ पे तो category wise हम लोग seats को देख लेते हैं जैनरल के लिए 5,064 seats है EWS के लिए 1,090 seats है BC के लिए 1,249 EBC के लिए 1,884 SC के लिए 1,376 ST के लिए 76 And backward cast women के लिए 368 seat रखा गया है Overall अगर आप देखेंगे तो Rajasvra Karam Chari के लिए 3559 seat है Panchayats Achieve के लिए 3532 seat है रही बात important dates की कि यह firm कब से अपलाई होगा तो friends यह भी आपका notification में बता दिया गया है कि 27 September से यह firm स्टार्ट हो जाएगा मतलब कि ज़्यादा दिन नहीं बचा आप आपका इंतिजार खतम हो चुका है आपको जल्द ही यह firm स्टार्ट हो जाएगा online होना 11th of November 2023 इसके लिए last date रखा गया है तो काफी समय मिलेगा firm apply करने का तो इसका मतलब यह नहीं कि आप 11 November के इंतिजार में आप बैठे रहे न 27 September को जैसे ही firm online होगा आप जल्द से जल्द इस firm को apply कर देना आएए मैं बता दू firm apply करोगे तो fee क्या लगेगी category wise जेनरल OBC EWS और अदर स्टेट केंडिडेट का लगेगा 540 रूपीज मतलब कि जेनरल OBC EWS मेल केंडिडेट और अदर स्टेट मेल और फिमेल दोनों को लगेगा 540 रूपीज ACST, PWD and female जो की behind domicile के ये सब होंगे उनको 135 रूपीज यहाँ पे firm की fee लगने वाली हो रही बात educational qualification की तो simply अगर आपने 10 plus 2 pass out कर रखा है मतलब आप inter pass हो कोई भी stream है arts, commerce, science, इंडिया के किसी भी recognize school, board, university का certificate है 10 plus 2 आपने pass कर लिया है तो आप eligible रहने वाले हो Age limit भी आपको बता देती हूँ Your age will be calculated as on 1st August 2023 Male candidate जो general candidate है उनका minimum age 18 years and maximum 37 years है General candidate females के लिए minimum 18 years and maximum 40 years रखा गया है Relaxation भी मिलेगा OBC और EWS को 3 years का and SCST को मिलता है 5 years का तो चलिए हम लोग इसका selection process समझ लेते हैं Your selection will be dependable on major 3 stages First of all you have to clear prelims exam मतलब कि एक होता है आपका प्रारंभिक परिक्षा फिर होगे आपकी mains यानि की मुखे परिक्षा जिसको बोलते है वो होगा उसके बाद typing की test होती है तो आप सोच रहा होगे कि कैसे कैसे क्या process होगा तो जैसे pre-exam में जितना seat है उसके 5 गुना बच्चों को यहाँ पर इसके 5 गुना आप कर लो कर लेते हो तो merit list में नाम आने के बाद आपको आपकी ज्वाइनिंग लेटर दे दी जाती है तो चलिए आगे हम लोग डिसकस कर लेते हैं कि exam pattern क्या रखा गया है exam के लिए तो पहले हम लोग बात करेंगे pre के exam pattern के बादे में pre में होगा आपका 150 questions 600 marks के लिए और time मिलेगा आपको 2 hours and 15 minutes का negative marking भी रहेगी 1 by 4 यानि की 0.25 का negative marking रहेगा subject wise अगर बात करूँ तो general knowledge के 50 questions रहेंगे आपको 200 marks के लिए और math plus science के 50 questions मतलब कि 25 plus 25 तो आपको ये 50 questions रहेंगे 200 marks के लिए reasoning के 50 questions 200 marks के लिए मतलब कि per question मिलता है आपको 4 marks और negative रहेगा 0.25 का so I hope कि आपको pre की exam pattern clear हो गए होगे आईए अब हम लोग mains का exam pattern समझ लेते है mains में friends आपका paper 1 and paper 2 दो paper देना होगा paper 1 में आपका होगा hindi language के 100 questions 400 marks के लिए time मिलेगा 2 hours 15 minutes के लिए paper 2 में आपका 150 questions 600 marks के लिए time आपको मिलते है 2 hours 15 minutes का negative marking 1 by 4 कर रहेते हैं math and science के 50 questions 200 marks के लिए reasoning के 50 questions 200 marks के लिए मतलब कि per question इसमें भी 4 marks रहेगा negative marking आपको 0.25 का रहेगा so I hope कि यह आपको clear होगा pre and men's का जो exam pattern रखा गया आईए बता देती हो minimum passing marks क्या रखा जाएगा minimum आपको general को at least 40% score करना है तभी जाके आप qualify कर पाऊगे BC and EBC को minimum 36.5% लाना है और ACST को minimum 32% and female और जो physical handicapped person है उनके लिए भी 32% minimum passing cut off रखा जाता है कि इतना score करने के बाद आप qualify कर सकते हो वैसे तो friends competition बहुत जादा बढ़ चुका है सिर्फ बिहार ही नहीं all India की candidate इसके लिए apply करेंगे तो आप 32% या 42% मान के नहीं चल सकते हो आप अपना 100% दो त्यारी अच्छी करो ताकि आप एक अच्छा score कर पाऊ exam में तो cut off कुछ भी रहे आपका cut off से उपर ही score रहेगा तो आपको कोई tension ही नहीं होगा चलिए मैं बता देती हो कि salary क्या रखी गई है इसके लिए salary क्या मिलती है तो इसमें different different post के लिए vacancy होती है तो आपका starting salary होती है 19,100 से starting होती है और आपको 81,100 तक यह salary रहती है post wise vary करता है आप screen पे देख पा रहे होंगे आप चाहो तो screen shot ले सकते हो इसका और बाद में आप इसको अच्छे से समझ लेना तो friends मैंने जो आपको detail बताए है आप I hope कि आप यह सब अच्छे से समझ पा रहे होंगे otherwise इसका जो notification आया है मैं अपने telegram channel पे post कर दूँगी आप वहाँ जाके भी thorough out notification read करना अपने तरीके से आप उसको अच्छे से समझना और exam की त्यारी करने के लिए previous year के question को जरूर आप बनाना उससे आपको idea होगा कि इस बार question कैसा पूछा जाएगा और exam की जो pattern यानि syllabus है वो भी notification में दिया गया है तो आप लोग अच्छे से उसको पढ़ लेना और मेरी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को एक like कर देना अपने friends के साथ भी share कर देना और चैनल को subscribe करके notification bell को all पे set कर देना ताकि मेरी सारी fresh वीडियो सबसे पहले आप सभी तक जाए तो मिलूंगे आपसे फिर से किसी जबरदास्त government job के update के साथ तब तक के लिए stay tune bye bye take care